राधे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Educational Adda पे। दोस्तों, हम लोग क्राउन पब्लिकेशन के बुक से प्राचीन भारतीय इतिहास को एमसीक्यू फॉर्म में कवर कर रहे हैं। पिछली वीडियो में हम लोगों ने प्राचीन साहित्य एवं साहित्यकार से जुड़े सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। आज के वीडियो में हम लोग पूर्व काल से जुड़े सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। दोस्तों, प्राचीन भारतीय इतिहास के ये लास्ट टॉपिक है। एंशिएंट history के हम सभी टॉपिक को अपने वीडियो के माध्यम से कवर करवा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी सारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। पहला प्रश्न है, भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। इसमें कह रहा है कौन सा सही सुमेलित है। पहला है औरंग राजकोष का प्रभारी, जो कि गलत है। दूसरा है गुर्जर, ये दिया हुआ है ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट, ये भी गलत है। गुर्जर जो है एक जाति था, ना कि ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट। तीसरा है मिरासीदार, जो कि जिसका दिया हुआ है राज का नामिक राजस्वदाता, ये सही है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केवल तीन सही है। अगला क्वेश्चन है, भारत के इतिहास में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। कह रहा है उपयुक्त घटनाओं का प्राचीन काल से आरंभ कर सही कालानुक्रमांक क्या है। तो इसका हो जाएगा महेंद्र बर्मन प्रथम के अधीन पल्लव सत्ता की स्थापना हुई, उसके बाद गोपाल द्वारा पाल वंश की स्थापना की गई, फिर राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय हुआ और फिर लास्ट में परांतक प्रथम द्वारा चोल सत्ता की स्थापना की गई। तो इसका सही कालानुक्रमांक हो जाएगा दो, चार, एक और तीन, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के कलचुरी राज्य के प्रमुख लगान अधिकारी का पदनाम क्या है? तो दोस्तों, इसके जो प्रमुख लगान अधिकारी थे उसका पदनाम महाप्रभात था। क्या था? महाप्रभात। इसका तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव रखी? तो दोस्तों, राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव दंती दुर्ग के द्वारा रखा गया था। किसके द्वारा रखा गया था? तो दंती दुर्ग के द्वारा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला महाविहार की स्थापना किस वंश के शासक द्वारा करवाई गई थी? तो दोस्तों, विक्रमशिला महाविहार की स्थापना पाल वंश के शासक धर्मपाल के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया गया था? धर्मपाल के द्वारा, जो कि पाल वंश के शासक थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ है प्रसिद्ध स्थान और दूसरी तरफ है क्षेत्र। कह रहा है इसमें से कौन सही सुमेलित है। पहला है बोध गया, जिसका क्षेत्र बघेलखंड दिया हुआ है, जो कि गलत है। दूसरा देखते हैं, दूसरा खजुराहो दिया हुआ है, खजुराहो का बुंदेलखंड दिया हुआ है, जो कि सही है। तीसरा सीडरी का विदर्भ दिया हुआ है, ये भी गलत है। चौथा नासिक का मालवा क्षेत्र दिया हुआ है, ये भी गलत है। और पांचवा तिरुपति का रायलसीमा दिया हुआ है, जो कि सही है। तो रायलसीमा तिरुपति ये सही हो जाएगा और दूसरा खजुराहो और बुंदेलखंड ये सही हो जाएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केवल दो और पाँच सही सुमेलित है। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत के आर्थिक इतिहास के संदर्भ में शब्द अरघट्टा किसे निरूपित करता है? तो दोस्तों अरघट्टा शब्द जो है यह भूमि की सिंचाई के लिए प्रयुक्त जल चक्र यानी कि वाटर व्हील को निरूपित करता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे एक नया संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो दोस्तों नया संवत किसके द्वारा चलाया गया था? तो यह लक्ष्य सेन के द्वारा चलाया गया था। दिए हुए ऑप्शन के अनुसार लक्ष्य सेन के द्वारा एक नया संवत चलाया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लक्ष्य सेन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध है? तो दोस्तों पृथ्वीराज चौहान के नाम से पृथ्वीराज तृतीय प्रसिद्ध हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पृथ्वीराज तृतीय। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजशाला मंदिर की अधिष्ठात्री देवी है। तो दोस्तों भोजशाला मंदिर की जो अधिष्ठात्री देवी है यह देवी सरस्वती को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तो देवी सरस्वती को कहा जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महान संस्कृत कवि एवं नाटककार राजशेखर निम्न में से किसके दरबार से संबंधित था? तो दोस्तों कवि एवं नाटककार राजशेखर जो है यह महेंद्र पाल प्रथम के दरबार से दरबार से संबंधित है। किसके दरबार से संबंधित है? तो महेंद्र पाल प्रथम के दरबार से संबंधित है राजशेखर। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने किया था? तो दोस्तों विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल शासक धर्मपाल के द्वारा किया गया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, धर्मपाल। अगला क्वेश्चन है।
पूर्व मध्यकालीन भारत के शासक राजवंशों के साथ उनकी राजधानी का मेल बैठाएं। एक तरफ राजवंश दिया हुआ है और दूसरी तरफ उसकी राजधानी दिया हुआ है और कह रहा है कि कौन सा सही सुमेलित है। प्रतिहार, इसकी राजधानी कन्नौज हुआ करती थी। दूसरा चंदेल, इसकी राजधानी खजुराहो हुआ करती थी। तीसरा परमार, इसकी राजधानी धार हुआ करती थी और चालुक्य, इसकी राजधानी अहिलवारा हुआ करती थी। ये चारों के चारों सही सुमेलित हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा एक, दो, तीन और चार, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे नागर महोदय श्री के नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों नागर महोदय श्री के नाम से कन्नौज को जाना जाता था। किसे जाना जाता था? तो कन्नौज को जाना जाता था नागर महोदय श्री के नाम से। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुआ था? तो दोस्तों अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में जन्म लिए थे अमोघवर्ष राष्ट्रकूट। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अमोघवर्ष राष्ट्रकूट। अगला क्वेश्चन है, सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में मोहम्मद गजनी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? तो दोस्तों मोहम्मद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक भीमदेव प्रथम था। कौन था? भीमदेव प्रथम। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो का लेखक है। तो दोस्तों पृथ्वीराज रासो का लेखक चंद्रवरदाई है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चंद्रवरदाई। अगला क्वेश्चन है, गौड़ बहो के रचयिता थे। तो दोस्तों गौड़ बहो के रचयिता वाक्पति थे। कौन थे? वाक्पति। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गौड़वाहो के रचयिता वाक्पति थे। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय इसमें से आज के किस राज्य में अवस्थित है? तो दोस्तों विक्रमशिला विश्वविद्यालय अभी बिहार राज्य में स्थित है, बिहार राज्य के भागलपुर जिले में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिहार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण करवाया था? तो दोस्तों सोमपुर महा महाविहार का निर्माण धर्मपाल के द्वारा करवाया गया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजपूत वंशों में से किसने आठवीं शताब्दी में दलिका यानी कि दहेली शहर की स्थापना की थी? तो दोस्तों दहेली शहर यानी दलिका शहर की स्थापना तोमर वंश के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तोमर वंश के द्वारा किया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। एक तरफ राजवंश दिया हुआ है और दूसरी तरफ उसकी राजधानी।
पहला प्रतिहार है। दोस्तों वैसे ये क्वेश्चन हम लोग पहले देख चुके हैं, फिर भी देखते हैं। प्रतिहार जो है यह कन्नौज इसकी राजधानी थी, चोल इसकी राजधानी तंजौर थी, परमार इसकी राजधानी धारा थी और सालंकी इसकी राजधानी अनहिलवारा थी। इसका सही आंसर हो जाएगा तीन, एक, तीन और दो, जो कि option number option number D में दिया हुआ है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी थी? तो दोस्तों मिताक्षरा विज्ञानेश्वर के द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा लिखी गई थी मिताक्षरा? तो विज्ञानेश्वर के द्वारा लिखी गई थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वह थे। तो दोस्तों वह पाल, गुर्जर एवं राष्ट्रकूट वंश थे। कौन थे त्रिकोणीय संघर्ष में? तो पाल थे, गुर्जर थे और राष्ट्रकूट थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दो, तीन और चार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने काल्पनिक वैज्ञानिक उपकरणों पर पुस्तक लिखी थी? तो दोस्तों काल्पनिक वैज्ञानिक उपकरण पर पुस्तक राजा भोज के द्वारा लिखा गया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, भोज। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने खंभात में तोड़ी गई मस्जिद के पुनर्निर्माण के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की थी? तो दोस्तों खंभात में जो मस्जिद को तोड़ा गया था उसके पुनर्निर्माण के लिए जयसिंह सिद्धराज के द्वारा सहायता, आर्थिक सहायता प्रदान किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो जयसिंह सिद्धराज के द्वारा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की गई थी। दोस्तों गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना नागभट्ट प्रथम के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? नागभट्ट प्रथम के द्वारा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो दोस्तों नया संवत लक्ष्मण के द्वारा, लक्ष्मण सेन के द्वारा चलाया गया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लक्ष्मण सेन। अगला क्वेश्चन है, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है। कहाँ स्थित है? गुजरात में। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गुजरात। अगला क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? दोस्तों पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। कौन था? गोपाल। तो इसका सही answer option number C Gopal हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी। तो दोस्तों लिंगराज मंदिर की नींव ययाति केसरी ने डाली थी, यानी कि लिंगराज मंदिर का निर्माण ययाति केसरी के द्वारा करवाया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरी में स्थित कोणार्क के विशाल सूर्य देव के मंदिर के निर्माता थे। तो दोस्तों कोणार्क में जो सूर्य मंदिर है, जिसे हम लोग काला पगोडा के नाम से भी जानते हैं, इस मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया था? नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्लैक पगोडा है। अभी अभी हमने बताया दोस्तों कोणार्क के सूर्य मंदिर को ही ब्लैक पगोडा कहते हैं। तो ये कहाँ स्थित है? कोणार्क में स्थित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कोणार्क। अगला क्वेश्चन है, महान जैन विद्वान हेमचंद्र किसकी सभा को अलंकृत करते थे? तो दोस्तों महान जैन विद्वान हेमंत या कुमारपाल के राज्यसभा में रहते थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कुमारपाल। अगला क्वेश्चन है, महानतम प्रतिहार राजा था। दोस्तों महानतम प्रतिहार राजा यानी सबसे महान प्रतिहार वंश का राजा मिहिर भोज थे। कौन थे? मिहिर भोज। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मिहिर भोज। तो दोस्तों हमारा आज का सेशन यहीं तक था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद।